चैप्टर हमारे दोस्त organic chemistry तो organic chemistry में हम लोग प्रीफिक्स और अल्काइल ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे। प्रीफिक्स तो प्रीफिक्स का मतलब होता है दोस्त उपसर्ग। तो कुछ फंक्शनल ग्रुप हमेशा उसको सब्स्टिट्यूएंट के रूप में लिया जाता है। सब्स्टिट्यूएंट का मतलब क्या होता है? ब्रांच। जैसे ये हमारा कार्बन का चेन और कार प्रिंसिपल चेन चार कार्बन का है, तो प्रिंसिपल चेन के बाद चल गया फ्लोरो ग्रुप, तो फ्लोरो ग्रुप हो गया हमारा ब्रांच चाहे सब्स्टिट्यूएंट। तो एफ का नाम होता है फ्लोरो, सी एल का नाम है क्लोरो, बी आर का नाम है ब्रोमो, आई का नाम है आयोडो, एन ओ टू का नाम है नाइट्रो, आर का नाम है अल्क और ओ के लिए ऑक्सी, तो पूरा नाम हो गया अल्क ऑक्सी। एक कार्बन का रूट वर्ड होता है मिथ और ओ के लिए ऑक्सी, तो पूरा नाम हो गया मिथॉक्सी। दो कार्बन का रूट वर्ड होता है ईथ और ओ के लिए ऑक्सी, तो पूरा नाम हो गया इथॉक्सी। Alkyl ग्रुप का सिंबल है आर और एक बॉन्ड खाली। तो जब एक हाइड्रोजन आइटम को हटाया जाता है एल्केन से, तब हम लोग पाते हैं अल्काइल ग्रुप। तो सामान्य फॉर्मूला है C N H two N plus one, जहाँ एन हमारा क्या है, नंबर ऑफ कार्बन आइटम। तो अल्केन का रिप्रेजेंटेशन है आर एच, तो आर एच से एक हाइड्रोजन को हटा दिए तो एक बॉन्ड खाली हो गया, तो आर के लिए हो गया अल्क और ये जो बॉन्ड खाली उसके लिए आइल, तो पूरा नाम हो गया अल्काइल। तो आर के लिए हो गया अल्क और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, पूरा नाम हो गया एल्केन। तो एल्केन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two. तो एल्केन से एक हाइड्रोजन हटाए तो C N H two N plus one प्राप्त हुआ, जिसको अल्काइल का जनरल फार्मूला कहते हैं। सी एच फोर का नाम क्या है, मीथेन। जैसे देखिए कार्बन के पास चार ठो हाइड्रोजन है, तो एक कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया मीथ और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, तो नाम हो गया मीथेन। तो मीथेन से एक हाइड्रोजन को हटा दिए तब मिथाइल प्राप्त होता है। तो एक कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया मीथ और ये जो बॉन्ड खाली उसके लिए आइल लिख दिए, नाम हो गया methyl. C H three C H three, तो दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ और कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड के लिए एन, तो पूरा नाम हो गया इथेन। तो इथेन से एक हाइड्रोजन को हटा दिए तो सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए। अब यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो सी एच टू बचा और एक बॉन्ड खाली, तो दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ और ये बॉन्ड खाली उसके लिए आइल, तो पूरा नाम हो गया ethyl.
ये देखिए दोस्त, ये हमारा स्ट्रेट चेन है, तो स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल प्रीफिक्स यूज किए। तीन कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया prop, comma carbon single bond के लिए एन, तो पूरा नाम हो गया नॉर्मल प्रोपेन। तो नॉर्मल प्रोपेन से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री हो गया, सी एच टू के लिए सी एच टू हो गया। यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटा दिए तो एक बॉन्ड खाली हो गया। तो ये हमारा स्ट्रेट चेन है, तो स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल प्रीफिक्स यूज किए। और तीन कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया प्रोप, और ये बॉन्ड खाली उसके लिए आइल, तो पूरा नाम हो गया नॉर्मल प्रोपाइल। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, चार कार्बन के लिए प्रीफिक्स हो गया नॉर्मल, मतलब ये हमारा स्ट्रेट चेन है, तो स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल प्रीफिक्स लगाएं। चार कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ब्यूट, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन लिख दिए, पूरा नाम हो गया नॉर्मल ब्यूटेन। तो नॉर्मल ब्यूटेन से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए, दो ठो दो बार C H two C H two तो दो बार C H two C H two लिख दिए। तो यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो सी एच टू बचा और एक बॉन्ड खाली हो गया। तो ये हमारा देखिए दोस्त, ये हमारा स्ट्रेट चेन है, तो स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल प्रीफिक्स लगाएं। चार कार्बन के लिए रूट वर्ड ब्यूट लिखें और ये जो बॉन्ड खाली है उसके लिए आइल लिखें, पूरा नाम हो गया नॉर्मल ब्यूटाइल। कुछ महत्वपूर्ण Alkyl group, तो एक कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया meth, carbon hydrogen single bond के लिए एन, पूरा नाम हो गया मीथेन। तो मीथेन से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो यहाँ पर एक बॉन्ड खाली हो गया, तो एक कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया मीथ और ये जो बॉन्ड खाली उसके लिख दिए आइल, पूरा नाम हो गया मिथाइल। दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड के लिए एन, नाम हो गया इथेन। तो इथेन से जब एक हाइड्रोजन को हटाते हैं तब इथाइल प्राप्त होता है। तो सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए और यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो एक बॉन्ड खाली हो गया। तो दो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ और ये बॉन्ड खाली उसके लिए हो गया आइल, पूरा नाम हो गया इथाइल। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा स्ट्रेट चेन है। तो तीन कार्बन, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तीन कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया prop, carbon carbon single bond के लिए हो गया एन, पूरा नाम हो गया प्रोपेन। तो प्रोपेन से जब एक हाइड्रोजन को हटाते हैं तो दो रिजल्ट प्राप्त होता है हम लोग को। सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए, यहाँ सी एच टू था तो सी एच टू लिख दिए। अभी यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो एक बॉन्ड खाली हो गया। तो ये हमारे दोस्त स्ट्रेट चेन है, तो स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल प्रीफिक्स लगाएं। तीन कार्बन है, तीन कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया प्रोप और बॉन्ड खाली है तो आई लिख दिए, पूरा नाम हो गया नॉर्मल प्रोपाइल। सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री हो गया। अभी जो हाइड्रोजन है वो टू डिग्री वाला कार्बन से हटाएं तो यहाँ पर एक बॉन्ड खाली हो गया। सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए। देखिए दोस्त, ये कार्बन और ये कार्बन सेम है, तो सेम कार्बन होने की वजह से आइसो लगा दिए। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन है तो तीन कार्बन के रूट वर्ड हो गया प्रोप और एक बॉन्ड खाली तो आई लिख दिए, पूरा नाम हो गया आइसो प्रोपाइल। तो जिसके पास तीन कार्बन हो टी लाइक स्ट्रक्चर हो और एक बॉन्ड खाली हो उसको आइसोप्रोपाइल कहते हैं। ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है इसीलिए इसको वन डिग्री कार्बन कहते हैं। ये कार्बन दो अदर कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए इसको टू डिग्री कार्बन कहते हैं। ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए इसको वन डिग्री कार्बन कहते हैं। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन। तो स्ट्रेट चेन में ये हमारा क्या स्ट्रेट चेन था। स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल प्रीफिक्स लगाए। एक, दो, तीन, चार कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया but, carbon carbon single bond के लिए एन, पूरा नाम हो गया नॉर्मल ब्यूटेन। तो नॉर्मल ब्यूटेन से एक हाइड्रोजन को हटा दिए तो सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए, दो बार C H two C H two तो दो बार C H two C H two लिख दिए। अब यहाँ से एक हाइड्रोजन हटाएं तो एक बॉन्ड खाली हो गया। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा क्या है स्ट्रेट चेन है। तो स्ट्रेट चेन के लिए नॉर्मल प्रीफिक्स लगा दिए। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, चार कार्बन के रूट वर्ड हो गए ब्यूट, और यहाँ बॉन्ड खाली तो आइल लगा दिए, पूरा नाम हो गया normal butyl. C H three के लिए सी एच थ्री लिख दिए, सी एच टू के लिए सी एच टू लिख दिए। अब इस कार्बन से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो यहाँ पर एक बॉन्ड खाली हो गया, सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए। तो ये खाली बॉन्ड से जुड़ा हुआ कार्बन, ये कार्बन दो कार्बन से जुड़ा हुआ है इसीलिए सेकेंडरी प्रीफिक्स लगा दिए। चार कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ब्यूट और बॉन्ड खाली तो आइल, पूरा नाम हो गया सेकेंडरी ब्यूटाइल। ये हमारा क्या प्रिंसिपल चेन है, तो प्रिंसिपल चेन से बाहर गया सी एच थ्री ग्रुप, तो ये हो गया हमारा ब्रांच। अब यहाँ से हम लोग हाइड्रोजन को हटा रहे हैं दोस्त, इसका नाम हो गया आइसो। देखिए जो ब्रांच चेन में वही मेन चेन में, दोनों का दोनों सेम है तो सेम के लिए आइसो लगा दिए। और चार कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ब्यूट और सिंगल बॉन्ड के लिए एन, नाम हो गया आइसो ब्यूटेन। तो एक हाइड्रोजन को हटा दिए तो सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री हो गया, यहाँ सी एच था तो सी एच लिख दिए, सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए। यहाँ से एक हाइड्रोजन हटाएं तो एक बॉन्ड खाली हो गया, सी एच टू बचा। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा क्या स्ट्रेट चेन है, तो जो ब्रांच चेन में वही मेन चेन में, दोनों का दोनों सेम है तो सेम के लिए आइसो लिख दिए। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, चार कार्बन के लिए रूट हो गया ब्यूट और यहाँ बॉन्ड खाली उसके लिए आई लिख दिए, पूरा नाम हो गया आइसो ब्यूटाइल। तो सी एच थ्री के लिए सी एच थ्री लिख दिए, यहाँ कार्बन था तो कार्बन लिख दिए। यहाँ से एक हाइड्रोजन को हटाएं तो यहाँ एक बॉन्ड खाली हो गया, सी एच थ्री ग्रुप के लिए सी एच थ्री ग्रुप लिख दिए, यहाँ सी एच थ्री था तो सी एच थ्री लगा दिए। अब देखिए दोस्तों, यहाँ खाली बॉन्ड से जुड़ा हुआ कार्बन, ये कार्बन एक दो तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए टर्सरी प्रीफिक्स लगा दी। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, चार कार्बन का रूट वर्ड हो गया ब्यूट, अब बॉन्ड खाली तो आइल लिख दी, पूरा नाम हो गया टर्सरी ब्यूटाइल।